हेलो एवरीवन, इस वीडियो का टॉपिक है Broader Classification of DCVs यानी कि direction control valve. ये पिछले वीडियो जो था types of direction control valve उसका आगे का भाग है। तो पिछला वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया रहेगा, आप देख सकते हैं जाके। तो जो Classification किया गया है direction control valve का, वो जनरली तीन कैटेगरी में बांटा गया है। तो पहला है एज पर द Construction, यानी Construction के हिसाब से कितने टाइप के direction control valve होते हैं। दूसरा है Functionality, यानी कि फंक्शन के हिसाब से कितने प्रकार के direction control valve होते हैं। और तीसरा है Actuation Method, यानी कि उसको ऑपरेट करने का जो अलग-अलग तरीका होता है उसके हिसाब से कितने टाइप के direction control valve होते हैं। तो पहला है एज पर द Construction. तो Construction के हिसाब से दो टाइप के वाल्व होते हैं, सील टाइप या जिसको पपेट टाइप वाल्व भी बोलते हैं, और दूसरा है sliding spool valve. तो सील या पपेट टाइप में जो एक पपेट यूज होता है, पपेट के हिसाब से वो ऑपरेट होता है, तो उस, इसलिए उसको पपेट टाइप वाल्व बोलते हैं। और स्पूल वाल्व में, sliding spool valve में एक स्पूल होता है, वो क्या है, प्रेशर लगने से या अलग-अलग उसमें जो Actuation Method है उसके हिसाब से वो स्लाइड करता है, इसलिए उसको sliding spool valve कहते हैं। तो उसके स्पूल के जो स्लाइडिंग होने से उसमें जो फ्लो का डायरेक्शन होता है वो चेंज होते रहता है, इसलिए इसको sliding spool valve कहते हैं। तो ये दोनों वाल्व जो होते हैं, जो Construction के हिसाब से अलग-अलग हैं, ये दोनों hydraulic और pneumatic दोनों सिस्टम में यूज किया जा सकता है, दोनों का, दोनों को यूज कर सकते हैं। दूसरा है एज पर द Functionality. Function के हिसाब से बहुत सारे वाल्व होते हैं अपने अपने हिसाब से, जो रिक्वायरमेंट के हिसाब से अलग-अलग टाइप के जो होते हैं, जैसे कि two by two valve, three by two valve, four by two valve और फोर बाई थ्री वाल्व और फाइव बाई थ्री वाल्व। तो ये सब जो, ये सभी प्रकार के जो होते हैं वाल्व, वो इजीली कमर्शियल मार्केट में अवेलेबल होते हैं, इसका ब्रॉडली यूज किया जाता है इंडस्ट्री में। तो जैसे कि टू बाई टू हो गया या थ्री बाई टू हो गया, फोर बाई टू हो गया, ये सब जो भी हैं, ये सब का जो नंबर है वो सब जो बेस्ड होता है वो पोर्ट में कितने प्रकार, कितने उसमें पोर्ट्स हैं, नंबर ऑफ पोर्ट्स या फिर फ्लो, और उसका वाल्व पोजीशन, यानी उसमें वाल्व के कितने पोजीशन होंगे, उसके आधार पर इनका नंबरिंग किया जाता है। और ये जनरली ये न्यूट्रल पोजीशन में रहता है। इसके केवल दो पोजीशन होते हैं, मतलब एक तो होता है न्यूट्रल पोजीशन और एक होता है वर्किंग पोजीशन। तो न्यूट्रल पोजीशन को नल पोजीशन भी कह सकते हैं, और नल पोजीशन के लिए हमको कोई स्पेशली अलग से Actuation का या Actuation के लिए का ज़रूरत नहीं करना पड़ता है। Actuation, बिना Actuation के भी हम नल पोजीशन पे वो अपना वाल्व रहता है।
As per the actuation method, तो अलग अलग प्रकार के Actuation Methods होते हैं। तो उसके जनरली उसमें जैसे manual टाइप यानी कि मैनुअली हम वाल्व को ऑपरेट कर रहे हैं। दूसरा mechanical टाइप यानी कि मैकेनिकली उसको उपयोग कर रहे हैं। electrical टाइप, hydraulic या pneumatic pilot signal type, और कुछ समय कभी-कभी हम अलग-अलग प्रकार के मेथड को एक साथ मिला के अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसको ऑपरेट करते हैं। तो जनरली ये सब इसके types हो गए Actuation Method के हिसाब से। इसके अलावा भी अपने रिक्वायरमेंट, खासकर pneumatic system में रिक्वायरमेंट के हिसाब से अलग-अलग टाइप के वाल्व का Construction किया गया है। तो उनमें जैसे एक होता है शटल वाल्व, दूसरा क्विक एग्जॉस्ट वाल्व या जिसको फर्स्ट रेस्पॉन्स वाल्व भी बोलते हैं। एक होता है टाइम डिले वाल्व। तो टाइम डिले वाल्व को जो हम सीक्वेंस ऑपरेशन के लिए जनरली यूज करते हैं। तो जब किसी लाइन में एक से अधिक सिलेंडर होता है या बहुत सारे सिलेंडर यूज करते हैं तो और उनका ऑपरेशन अलग-अलग समय में करना रहता है। जैसे कि ए बी सी सिलेंडर है तो ए पहले होगा, बी दूसरे में होगा, सी तीसरे में होगा, तो वहाँ पर हम टाइम डिले वाल्व का यूज करेंगे। इसके अलावा एक होता है आइडल रिटर्न रोलर वाल्व। इसके अलावा एक होता है five by two D C valve, जिसको हम memory valve भी बोलते हैं या इसको एक इम्पल्स वाल्व भी बोलते हैं। और एक होता है ट्विन प्रेशर वाल्व। तो जनरली ये सब इसके types होते हैं। अपने अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कोई भी हम इन टाइप में से यूज कर सकते हैं। हमारे रिक्वायरमेंट जिस आधार पे होगा हम उस टाइप का direction control valve यूज करेंगे। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। थैंक्स।